हेलो गाइस, वेलकम बैक, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल BOTANYLECTURES में। गाइस, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे BSc 3rd year semester fifth यानी पाँचवें सेमेस्टर का यहाँ पर BOTANY का जो सिलेबस है उस पर हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले आपको बता देना चाहता हूँ कि BSc 3rd ईयर में आपका फिफ्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपके दो दो पेपर हो गए हैं, क्योंकि थर्ड ईयर में आपको कोई एक सब्जेक्ट छोड़ना रहता है। जूलॉजी, BOTANY, केमिस्ट्री में से कोई एक पेपर यानी एक सब्जेक्ट आपको लीव करना रहता है। इस वजह से अब यहाँ पर आपके दो दो पेपर होने हैं। ठीक है, जूलॉजी है तो फर्स्ट और सेकंड पेपर, BOTANY है तो फर्स्ट और सेकंड पेपर, इस तरीके से आपके दो पेपर हो जाएंगे। तो सिलेबस इस वजह, इस वजह से बहुत ज़्यादा हो चुका है, लगभग 16 यूनिट के सिलेबस हो चुका है। तो पहले वो एक एक करके हर यूनिट का सिलेबस मैं आपको यहाँ पर समझाने की कोशिश करूँगा। देखिए और समझिए कि आपको आखिर में यहाँ पर पढ़ना क्या है। तो पहला जो पेपर है, आपके पहले पेपर का नाम क्या है, पेपर का नाम याद करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि कोई भी एग्जामिनर है वो सबसे पहले आपके पेपर का नाम ही पूछता है। तो ध्यान से सुनिए, यहाँ पर plant physiology, metabolism and biochemistry. तो ओवरऑल प्लांट, प्लांट फिजियोलॉजी का जो पोर्शंस है वो आपको इसी फर्स्ट पेपर में पढ़ना होगा, और साथ ही साथ मेटाबॉलिज्म एंड बायोकेमिस्ट्री, ये इतना पोर्शंस आपको पेपर फर्स्ट में पढ़ना होगा। ठीक है, सिस्टम वही है, 25 नंबर इंटरनल, 75 नंबर एक्सटर्नल, इस तरीके से पेपर होने हैं। हर यूनिवर्सिटी का अलग-अलग तरीका है। SidharthUniversity अपने तरीके से पेपर कराती है, अपने तरीके से नंबर, अ, डिवाइडेशन किया हुआ है, लेकिन सिलेबस हर एक यूनिवर्सिटी का लगभग वही है, सेम। तो गाइस पहला यूनिट यहाँ पर दिया गया है, यूनिट नंबर फर्स्ट, 8 यूनिट हैं हर पेपर में। पहले यूनिट में देखिए plant water relation, mineral nutrition, transpiration and translocation in phloem, brief idea of diffusion, osmosis and water. तो मोस्टली यहाँ पर प्लांट और वाटर का क्या रिलेशनशिप है उसके बारे में, बारे में यहाँ पर आपको पढ़ना होगा, और साथ ही साथ इस, ये पहला आपका चैप्टर होगा। उसके बाद दूसरा चैप्टर हो जाएगा आपका मिनरल न्यूट्रिशन, यानी तत्वों के बारे में, एलिमेंट्स के बारे में पढ़ना होगा। तीसरा चैप्टर हो जाएगा ट्रांसपायरेशन, और चौथा चैप्टर हो जाएगा ट्रांसलोकेशन इन फ्लोएम, फ्लोएम के द्वारा प्लांट में ट्रांसलोकेशन कैसे होता है। ओके, ये चीज़ें हो जाएंगी, जिसके अंतर्गत थोड़ा सा और डिटेल में जाएंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ कुछ थ्योरीज हैं, जैसे ट्रांसपायरेशन की, अ, थ्योरी है कि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर पहले यूनिट में देखा जाए तो आपका ट्रांसपायरेशन है, ठीक है, और मिनरल न्यूट्रिशन है। ये दो चीज़ें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे रिलेटेड जितनी थ्योरीज हैं वो सब इंपॉर्टेंट है। जैसे यहाँ पर दिया है root pressure theory and guttation, ये सब इंपॉर्टेंट है। ओके, दूसरी यूनिट है यहाँ पे, ये second unit carbon oxidation. Carbon oxidation में glycolysis, fat of pyruvate, aerobic and anaerobic respiration and fermentation, Krebs cycle. अगर सीधी बात कहा जाए तो आपको यूनिट नंबर सेकंड में ओवरऑल रिस्पायरेशन पढ़ना है। क्या पढ़ना है? रिस्पायरेशन, श्वसन। प्लांट में रिस्पायरेशन कैसा होता है ये पूरा आपको यूनिट नंबर सेकंड में पढ़ना है। थर्ड यूनिट में नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म यानी नाइट्रोजन साइकिल, नाइट्रोजन फिक्सेशन, ये सारी इन्फॉर्मेशन नाइट्रोजन के बारे, बारे में आपको यूनिट नंबर थर्ड में पढ़ना है। तो ये दो से तीन दिन का लेक्चर होता है, बहुत ज़्यादा इसमें हार्ड या जब बहुत ज़्यादा डिटेल्स में पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ओके, नेक्स्ट यूनिट नंबर फोर देखा जाए तो आपका सिलेबस जो है बहुत लेंदी है, लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अब जाकर के BOTANY में कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें आई हैं पढ़ने को। अगला हो जाएगा यूनिट नंबर फोर में lipid metabolism and photosynthesis. Lipid metabolism क्या होता है, यानी लिपिड से रिलेटेड, और उसके बाद है फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण की जो प्रोसेस होती है जिसमें C two, C three, C four cycle, CAM cycle, ये सारी चीज़ें दिया गया है। लाइट रिएक्शन, डार्क रिएक्शन, ये कंप्लीट डिस्कशन आपका फोर यूनिट में हो जाएगा। फिफ्थ में चलते हैं, unit number five, plant development, movement, dormancy and response. Plant development के अंतर्गत आपको, अ, जो हार्मोन्स होते हैं, plant hormones means phyto hormones, उसके बारे में पढ़ना होगा, जिसमें auxin, gibberellin, cytokinin, abscisic acid and ethylene, पांचों प्रकार के जो, अ, मीन्स हार्मोन्स हैं, प्लांट हार्मोन्स, उसके बारे में आपको पढ़ना होगा। और साथ ही साथ प्लांट का मूवमेंट कैसा होता है, डॉर्मेंसी एंड रिस्पॉन्स, ये, ये क्या प्रोसेस होती है, ये डिटेल में आपको पढ़ना होगा। और वर्नलाइजेशन काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये सब। ओके, जितना भी यहाँ पे बता रहे हैं उसका साथ ही साथ उसका जो प्रैक्टिकल होता है वो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग इसके प्रैक्टिकल्स होते हैं। अब आते हैं हम लोग यूनिट नंबर सिक्स में। तो दोस्तों सिक्स में आ जाएगा बायोमोलिक्यूल्स। यूनिट का नाम है बायोमोलिक्यूल्स, जिसके अंतर्गत आपको कार्बोहाइड्रेट्स और लिपिड पढ़ना होगा। ठीक है, नॉमेनक्लेचर, कार्बोहाइड्रेट का classification, role of monosaccharides, glucose, fructose, sugar, alcohol, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो हैं जिसके अंतर्गत मैनिटॉल एंड सॉर्बिटॉल्स ये इंपॉर्टेंट है। और डाइसैकेराइड्स के अंतर्गत sucrose, maltase, lactase, oligosaccharides and polysaccharides के अंतर्गत structural cellulose, hemicellulose, pectin, chitin, ये सब कार्बोहाइड्रेट के टाइप हैं। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट है, एग्जाम बेसिस पे भी और कंपटीशन बेस पे भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, यानी कि अगर देखा जाए तो यूनिट नंबर सिक्स से पूरा ओवरऑल आपका बायोकेमिस्ट्री का पोर्शन है। लिपिड के अंतर्गत लिपिड का storage lipid, fatty acid, structure and functions, structure lipids, है ना, ये सारी चीज़ें लिपिड से रिलेटेड आपका इसमें दिया गया है। और उसके बाद सेवन यूनिट में प्रोटीन का डिटेल दिया गया है, जिसमें न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन का डिस्कशन होगा और इसमें डिटेल्स आपको पढ़ने होंगे, जिसके अंतर्गत structure of amino acid, peptide bond कैसे बनता है, levels of protein structures, primary, secondary, Ramachandran plot, tertiary and quaternary, ये सारी चीज़ें आपको प्रोटीन से रिलेटेड पढ़ने होंगे और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम बेसिस पे, क्योंकि अब SidharthUniversity में रिटन एग्जाम होगा इसका। ओके, उसके बाद है एंजाइम, लास्ट यूनिट है इस पेपर के, पेपर फर्स्ट की लास्ट यूनिट है enzyme. Structure of enzyme, enzyme के स्ट्रक्चर क्या होता है, holo enzyme, apo enzyme, cofactor, coenzyme and prosthetic group, mechanism of action, enzyme कैसे एक्शन करता है उसकी पूरी मैकेनिज्म हो जाएगी, जिसमें लॉक और की मॉडल है, ठीक है, हाइपोथेसिस, इंड्यूस्ड फिट थ्योरी है, ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसके अंतर्गत। Brief idea about phytonutrients, nutraceuticals, dietaries, supplements and antioxidants, ये सब एंजाइम के अंतर्गत आते हैं जो आपको पढ़ना होगा। तो इस तरीके से आठ यूनिट कंप्लीट होते हैं आपके पेपर फर्स्ट का। तो अब सबसे इम्पॉर्टेंट BSc 3rd ईयर का सेमेस्टर फिफ्थ का सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो टॉपिक है वो आपको सेकंड पेपर में देखने को मिलेगा। काफ़ी इंटरेस्टिंग है, बहुत मज़ा आता है पढ़ने में इसको, ठीक है, पढ़ने और पढ़ाने दोनों में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। जैसे इसके अंतर्गत सबसे पहला है genetic material, nucleic acid genetic material है या नहीं है उसको प्रूफ करने के लिए आपको ये सारी चीज़ें देखनी है, समझनी पड़ती है और पढ़नी पड़ती है, ठीक है। जिसके अंतर्गत Miescher to Watson and Crick historical perspective, यानी हिस्टोरिकल आपको डिस्कशन करना होगा, मिस्चर से स्टार्ट होकर के वाटसन क्रिक तक हमको पहुंचना है, ठीक है। कौन किसके बाद कौन से साइंटिस्ट आए, क्या बताया उन्होंने, ये पूरा का पूरा डिस्कशन अगर आप सिस्टम से करते हैं तो बहुत ही मज़ा आता है पढ़ने में, बहुत अच्छा लगता है। जैसे ग्रिफिथ का एक्सपेरिमेंट है, इसमें एवरी मैक्लियोड मैकार्टी का एक्सपेरिमेंट है, जो ट्रांसफर, ट्रांसफॉर्मेशन को दिया था, दोनों ने दिया था। इसके लिए एवरी लोग, एवरी मैक्लियोड और मैकार्टी इन साइंटिस्ट को इसके लिए नोबेल प्राइज़ दिया गया था। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पर एक्सपेरिमेंट है। देखा जाए तो केवल यहाँ पर इस यूनिट के अंतर्गत आपको एक्सपेरिमेंट्स ही देखने को मिलेंगे और पढ़ने को मिलेंगे और बहुत ही इंटरेस्टिंग है।
आगे unit number second, paper second का यूनिट नंबर सेकंड है transcription and regulation of gene expression. Transcription क्या होता है, ठीक है, और इसी के साथ साथ यहाँ पर ट्रांसलेशन क्या होता है और साथ ही साथ रेगुलेट कैसे किया जाता है, यानी प्रोटीन सिंथेसिस को कैसे रेगुलेट किया जाए, कैसे कंट्रोल किया जाए, वो भी इसी के अंतर्गत आएगा, ठीक है। जिसमें लाइक ओपेरॉन मॉडल वगैरह, प्रोकैरियोट यूकैरियोटिक में ये सब आपको देखना होगा। काफ़ी इंटरेस्टिंग है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है मैकेनिज्म। और यूनिट नंबर थर्ड में आते हैं जिसमें principles and techniques of genetic engineering, यहाँ बायोटेक्नोलॉजी और या फिर आप कह सकते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग का पोर्शन आ गया। R D N A, C D N A, vectors and enzyme of genetic engineering, blotting techniques, northern, southern and western blotting, ये सब क्या होते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम बेसिस पे, कंपटीशन बेस पे भी और थ्योरेटिकल बेस पे भी। जिसमें पीसीआर टेक्निक बहुत अच्छा है और पीसीआर टेक्निक पढ़ना सबके लिए ज़्यादा ज़रूरी है, सबके लिए। हाइब्रिडोमा है ना, monoclonal antibodies, ELISA test, ELISA क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे application of genetic engineering, genetic engineering का क्या क्या एप्लीकेशन है वो पूरा का पूरा डिटेल में आपको यूनिट नंबर फोर में पढ़ने को मिल जाएगा, जिसमें पेस्ट रेजिस्टेंस है ना, BT cotton, herbicide resistance plant, round up ready soybean, transgenic crop with improved quality traits, flavour saver tomato, golden rice, ये सारी चीज़ें आपके सिलेबस में दी गई हैं। और ये सब बनती कैसे हैं, यानी कि एप्लीकेशन की बात करें तो इसके अंतर्गत ये सब आ जाएंगे और इंटरेस्टिंग टॉपिक है। आगे बढ़ते हैं सिक्स में, बायोइन्फॉर्मेटिक्स एंड इट्स एप्लीकेशन। अब यहाँ पर कुछ कंप्यूटर से रिलेटेड टॉपिक यहाँ पर रख दिए गए हैं, जैसे computer fundamentals, program, programming language in bioinformatics, role of super computers in biology, biology में सुपर कंप्यूटर का क्या रोल होता है, ये सारी चीज़ें आपका अगर देखा जाए तो यूनिट नंबर सिक्स, समझ रहे हैं, यूनिट नंबर सिक्स जो है, तो ध्यान दीजिएगा कि ये सिक्स नहीं है, यूनिट नंबर सिक्स नहीं है, इसको आप फाइव मान के चलिएगा, उसके बाद जो आएगा उसको सिक्स मान के चलिएगा, ठीक है। इसमें गलत टाइप कर दिया है यूनिवर्सिटी ने। तो इसमें यूनिट नंबर फाइव में पूरा कंप्लीट कंप्यूटर से रिलेटेड टॉपिक्स दिए गए हैं जो बायोलॉजी से ऐड कर दिया गया है जिसको। सिक्स नंबर पे है, यूनिट नंबर सिक्स में बायोलॉजिकल डाटाबेस, ये भी लगभग मिलता जुलता है आपके कंप्यूटर से, ठीक है। कुछ पोर्शंस कंप्यूटर से मिलता जुलते हैं, उसको बायोलॉजी में कैसे ऐड किया गया है वो पूरा डिटेल इसमें दे दिया गया है। उसके बाद सेवन नंबर पे, यूनिट नंबर सेवन में data generation and data retrieval, generation of data, gene sequencing, protein sequencing, mass spectrometry, micro, micro array, sequence submission tools, banquets, sequence, sequence fill format, ये सारी चीज़ें भी लगभग कुछ हद तक कंप्यूटर से मिलते जुलती हैं, ठीक है, डिजिटल से रिलेटेड हैं। और लास्ट यूनिट यहाँ है फाइलोजेनेटिक। अगर देखा जाए तो इस पेपर सेकंड में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट अगर देखा जाए तो यूनिट नंबर आपको, अ, फोर तक, यूनिट नंबर चार यूनिट भी अगर ढंग से आप पढ़ाई कर लेते हैं, ठीक है, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, तो भी आप लगभग सेवेंटी परसेंट तक क्वेश्चन हल कर ले जाएंगे, ठीक है। Similarity, identity and homology, alignment, local and global alignment, pair wise and multiple sequence alignment, alignment algorithm, ये सारी चीज़ें जो रखी गई हैं ये पूरा का पूरा कंप्लीट नई चीज़ें हैं जो इसके पहले कभी नहीं रहती थी। तो ये पूरा देखा जाए लास्ट के तीन यूनिट कंप्लीट नए तरीके से रखा गया है, इसके पहले कभी भी थर्ड ईयर में नहीं रहता था, अब ये नए तरीके से रखा गया है जब से सेमेस्टर हो गया है। तो ये आपके सामने सिलेबस है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और घबराइएगा नहीं। जितना भी सिलेबस है उसको जो भी आपके टीचर, आपके शिक्षक जहाँ भी आप हैं पढ़ा रहे होंगे, आई होप कि उसको कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। एक टीचर दो टीचर मिल करके इसको पढ़ाएंगे और कंप्लीट आपका सिलेबस किया जाएगा। इस पर धैर्य रखिएगा। जहाँ तक कोशिश कर रहे हैं कि हम भी एक एक लेक्चर आपके पास यहाँ पर अपलोड कर ही रहे हैं, ऑलरेडी बता रहे हैं। यहाँ पर सेकंड सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर का जो, अ, वीडियो जो है अपलोड हो रहा है, एमएससी वालों का, बीएससी वालों का भी, साथ ही साथ यहाँ फिफ्थ सेमेस्टर का भी कोशिश करेंगे कि एक एक लेक्चर आपको प्रोवाइड कराते रहें। तो इस वीडियो में आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। बस इतना ही, यहीं पे समाप्त करते हैं। आगे वीडियोज़ में लेक्चर पाने के लिए आप लोग क्या करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा पहली बार जुड़ रहे हैं तो, और एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद।